नमस्कार साथियों, एक और नई NURSING OFFICER की बड़ी वैकेंसी आप सभी के लिए। वीडियो को शेयर, चैनल को बिल्कुल सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि इसी प्रकार सबसे पहले अपडेट आपको मिलती रहे। साथियों, जैसा कि हमने आपको पहले ही बता दिया था कि एक बड़ी वैकेंसी निकाली जाएगी जो कि DRRMLIMS के द्वारा निकाल दी गई है। यहाँ पर NURSING OFFICER की वैकेंसी के उन्होंने साफ मेंशन कर दिया है कि मार्च के थर्ड या फोर्थ वीक में ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हो जाएँगे। इसके लिए आपको वन मंथ का टाइम पीरियड दिया जाएगा। तो अभी इसके ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म आने हैं, अभी स्टार्ट नहीं हुए हैं, लेकिन एडवर्टाइजमेंट साइट पर अपलोड कर दिया गया है। तो चलिए लोट ऑफ डिस्कस कर लेते हैं क्या-क्या यहाँ पर बातें अपने लिए इम्पोर्टेंट रहने वाली हैं। इसके अलावा आपको बता दें कि जब भी एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट होंगे, आपको कैसे एप्लीकेशन फॉर्म भरना है इसकी डिटेल वीडियो हमारे यूट्यूब चैनल पर आपको मिल जाएगी। तो चलिए सबसे पहले यहाँ पर अपन डिस्कस कर लेते हैं कि जो वैकेंसी यहाँ पर निकाली गई है उनका क्या क्लासिफिकेशन यहाँ किया गया है। तो NURSING OFFICER के लिए जो टोटल वैकेंसी है वो 665 है, जिसमें से जनरल के लिए 252 है, एससी के लिए 143 है, एसटी के लिए 12 post रखी गई हैं, ओबीसी के लिए 177 है और ईडब्ल्यूएस के लिए 81 जो post हैं वो रिजर्व रखी गई हैं। लेवल 7 में आप जॉब करने वाले हैं, मतलब आपका जो बेसिक पे है वो 44,900 रहने वाला है। लगभग अगर बात करें तो आपकी जो सैलरी है इन हैंड आपको 78 और 42 के आस, सॉरी साथियों, 82 के आसपास मिलने वाली है, जैसा कि यहाँ पर आप मेंशन देख पा रहे हैं। और अब तो साथियों जैसा कि आप सभी जानते भी हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट ने 46% जो डीए था उसको बढ़ाकर 50% कर दिया है। तो उसके बाद से जो आपके NURSING अलाउंसेज हैं, इसके अलावा जो आपका, अ, ड्रेसिंग अलाउंस है, वो सारे बढ़कर 25% एक्स्ट्रा हो जाएँगे। तो अच्छी खासी जो सैलरी है वो अब यहाँ पर आपको 1 लाख के आसपास भी देखने को मिल सकती है एक दो साल में ही, जो अभी जॉब लगेंगे उनको। अब देखिए यहाँ पर जो क्वालिफिकेशंस है उस पर अपन चलिए डिस्कस कर लेते हैं। तो बीएससी ऑनर्स आपने किया हुआ हो या फिर आपने सिंपल 4 ईयर बीएससी जो NURSING है वो कोर्स किया हुआ हो। इसके अलावा डिप्लोमा अगर आपने कर रखा है, मतलब जीएनएम अगर आपने कर रखा है तो 2 ईयर का मिनिमम एक्सपीरियंस आपके पास 50 बेड हॉस्पिटल का होना चाहिए। स्टेट NURSING काउंसिल से या फिर इंडियन NURSING काउंसिल से आपका रजिस्ट्रेशन होना चाहिए। अब देखिए यहाँ पर उन्होंने ये बताया है कि जो ये एक्सपीरियंस जो है आपका मांग रहे हैं उसके अंदर कुछ इंपॉर्टेंट बातें आपको मेंशन करवानी है, जैसे कि जो नंबर है और आपका जो एक्सपीरियंस लेटर है वो किस डेट को इश्यू हुआ है, नंबर ऑफ बेड कितने हैं आपके हॉस्पिटल में, और ये जो इंस्टीट्यूट है वो नेशनल लेवल पर जुड़ा हुआ है कि नहीं जुड़ा हुआ, ये सारी बातें आपको उसके अंदर मेंशन करवानी होगी। और इन्होंने यहाँ पर ये साफ मेंशन कर रखा है कि जो एक्सपीरियंस यहाँ पर ये मानेंगे वो ये मानेंगे post क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस।
एज लिमिट की चलिए बात कर लेते हैं तो मिनिमम यहाँ पर 18 ईयर रखा गया है और मैक्सिमम आपके लिए 40 ईयर रखा गया है। हालांकि आपकी कैटेगरी के हिसाब से आपको जो भी छूट मिलती है, जो जिनका लोकल डोमिसाइल है उनके लिए यहाँ पर ये छूट लगातार रहने वाली है। थ्री ईयर ओबीसी के लिए, five year S T S C के लिए, बाकी पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के लिए यहाँ पर फाइव ईयर टेन ईयर जो भी है वो आपको मिलने वाली है। एप्लीकेशन फॉर्म फीस की अगर बात करें तो आप देख पा रहे हैं यहाँ पर जो जनरल हैं उनके लिए वन थाउजेंड रुपीज़ लगेंगे, प्लस आपको एटीन परसेंट जो जीएसटी है वो देना पड़ेगा। ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए भी सेम फीस रखी गई है। एससी एसटी के लिए यहाँ पर सिक्स हंड्रेड रुपीज़ रखी गई है। मतलब फ़ीस जो जीएसटी लगने के बाद जो होगी आपको वो पे करना है, लेकिन यहाँ पर इन्होंने फ़ीस ये बता रखी है, बाकी जीएसटी है। इसके अलावा अगर आप पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हैं तो आपसे कोई फ़ीस नहीं ली जाएगी। इसके अलावा यहाँ पर इन्होंने साफ मेंशन कर रखा है कि जो NURSING OFFICER की जो वैकेंसी निकाली गई है इसमें जो पद हैं, जो post हैं, उनको घटाया या बढ़ाया जा सकता है। चलिए अब थोड़ा एग्जामिनेशन जो प्रोसेस है उसको लेकर डिस्कस कर लेते हैं। हालांकि एग्ज़ाम डेट यहाँ पर अभी जारी नहीं की गई है, लेकिन एग्ज़ाम डेट हमें लगता है कि यहाँ पर जुलाई के आसपास आपका एग्ज़ाम हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पर जो आपका कॉमन रिक्रूटमेंट जो टेस्ट होने वाला है वो कंप्यूटर बेस्ड होने वाला है। और यहाँ पर आपको बता दें कि टू एच आर का आपका पेपर होने वाला है, हंड्रेड यहाँ पर मार्क्स का ये पेपर होगा। तो सिक्सटी जो क्वेश्चन हैं वो आपके NURSING से आएंगे, बाकी जो फोर्टी क्वेश्चन हैं वो आपके मैथ से, रीजनिंग से, जनरल नॉलेज से और जनरल इंग्लिश से आने वाले हैं। नेगेटिव मार्किंग का यहाँ पर प्रावधान रखा गया है, वो आप देख लीजिए। वन जो मार्क्स है वो आपको करेक्ट के लिए दिया जाएगा और जीरो पॉइंट टू फाइव आपका नेगेटिव मार्किंग कर दिया जाएगा। मतलब ये हुआ कि चार क्वेश्चन अगर आपने रॉन्ग कर दिए तो वन नंबर आपका डिडक्ट हो जाएगा। इसके अलावा जो फिफ्टी परसेंट हैं वो क्वालिफाई मार्क्स रखे गए हैं ई डब्ल्यू एस और जनरल के लिए, बाकी O B C, S T S C और पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट के लिए फोर्टी परसेंट रखे गए हैं। धन्यवाद साथियों, वीडियो को शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए। कोई SKILL TEST नहीं होने वाला है, डायरेक्ट आपका ऑनलाइन जो एग्जाम होगा उसमें जितने नंबर आपके आएंगे उसी के आधार पर आपका सिलेक्शन होगा। तो कोई एटी ट्वेंटी रिजर्वेशन नहीं है, कोई SKILL TEST नहीं है, डायरेक्ट पेपर पास कीजिए और सिलेक्शन लीजिए। धन्यवाद साथियों।